भरी दोपहरी डाकिया बाबू चिट्ठी लेकर आया, अपनी चिट्ठी ले लो बाबू दरवाजे पर चिल्लाया। स्कूल के दिनों में ये कविता सुनकर आप सभी को अपने बचपन के दिन याद आ गए होंगे, जब डाकियों और उसकी खाकी वर्दी के बारे में स्कूल में बताया जाता था। लेकिन डाकघर और डाकियों को केवल चिट्ठियों और मनी ऑर्डर से जोड़कर नहीं देखा जा सकता है। ये बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देश में डाकघरों की संख्या बढ़ने वाली है। क्यों और कैसे, हम जानेंगे यहाँ। नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, मैं हूं आपके साथ जूही सिंह। दरअसल भारतीय डाक इंडिया पोस्ट सेवाओं के विस्तार के लिए इस साल देश भर में दस हजार नए डाकघर यानी Post Office खोलने वाला है। साथ ही सरकार ने पोस्ट ऑफिसों को मॉडर्न बनाने के लिए 500 करोड़ रुपए के फंड का भी प्रावधान किया है। डाक विभाग सरकारी सर्विस प्रदान करने के लिए टेक्नोलॉजी और प्रोडक्ट्स पर काम कर रहा है। चलिए अब जानते हैं आखिर क्यों लिया गया ये फैसला। उद्देश्य है पोस्ट ऑफिसों को और मॉडर्न बनाकर डिलीवरी सिस्टम को बेहतर और पावरफुल बनाया जाना। और सबसे बड़ा कारण है कि आने वाले समय में डिलीवरी ड्रोन्स की मदद से की जा सके। अब डिलीवरी किसकी? तो चिट्ठियों, टेलीग्राम्स, पार्सल्स, मनी ऑर्डर्स की। अब इससे फायदा ये होगा कि अलग-अलग तरह की डाक और सरकारी सेवाएं आने वाले दिनों में लोगों के घर पर ही मिल जाएगी। टेक्नोलॉजी की मदद से डाकघरों को हाईटेक बनाया जाएगा, जिससे वहां आने वाले लोगों को भी सहूलियत होगी। डाक विभाग के सचिव अमन शर्मा ने भारतीय प्रतिस्पर्धा सम्मेलन में डाकघरों को मॉडर्न बनाने के बारे में बताया कि हमने हाल ही में गुजरात में ड्रोन से डिलीवरी की है। सरकार ने हमें आईडी प्रोजेक्ट्स को बढ़ाने के लिए कहा है। हमने इसकी शुरुआत साल 2012 में की थी। लोगों को डाक और विभिन्न सरकारी सेवाएं आने वाले दिनों में घर पर ही मिलेंगी। उन्होंने बताया कि आने वाले समय में लोगों को डाकघर जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डाक विभाग के उद्देश्य है कि टेक्नोलॉजी के जरिए मदद और सेवाएं लोगों को उनके दरवाजे तक पहुंचाई जाए। आगे उन्होंने बताया कि सरकार ने हमें अपनी पहुंच को बढ़ाने के लिए नए डाकघर खोलने को कहा है। अभी हमें दस हजार डाकघर खोलने की मंजूरी मिली है। अब आप सोच रहे होंगे कि आज के समय में चिट्ठी, टेलीग्राम, सरकारी पार्सल्स वगैरह बिरले ही डाकघर के जरिए भेजे जाते हैं। तो बहुत लोग ये भी सोचते होंगे कि भाई आज के समय में डाक का यूज़ और यूटिलिटी है क्या। तो आपको बता दें, दरअसल आज भी डाकघर एक अहम भूमिका निभाते हैं। ये केवल वो जगह नहीं है जहां वह चिट्ठियां भेजी जाती है या फिर हासिल की जाती है। डाकघरों में और भी बहुत सारे काम किए जाते हैं। इसी के चलते इनकी कम्युनिकेशन और डिलीवरी से स्पेस में खास जगह है और यही कारण है कि देश में डाकघरों की संख्या बढ़ाने का फैसला लिया गया है।
इनका बड़ा महत्व है, आइए समझते हैं। भारतीय डाक डिलीवरी सेवाओं के अलावा कई तरह की सेविंग स्कीम भी चलाता है। इसके अलावा सरकार की तमाम स्कीमों का फायदा भी Post Office से लिया जा सकता है। इंडिया पोस्ट की वेबसाइट से पता चलता है कि डाकघरों में क्या सेवाएं मिलती हैं, तो चलिए आपको ये भी मैं बता देती हूँ। इनमें रिकॉर्डिंग डिपॉजिट, किसान विकास पत्र, time deposit, public provident fund जिसे हम आम भाषा में पीपीएफ बोलते हैं, Sukanya Samriddhi Yojana, national savings certificate, PM cares for children scheme, post office savings, मासिक बचत, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम आदि हैं। हर चार महीने में सरकार इन स्कीमों के तहत दी जाने वाली ब्याज दरों का रिव्यू करती है। इनके अलावा ग्रामीण डाक जीवन बीमा, बिल कलेक्शन, फॉर्म की बिक्री और डाक जीवन बीमा पीएलआई जैसी सेवाएं भी डाक विभाग की तरफ से दी जाती है। आम लोग Post Office में नेशनल मंथली सेविंग स्कीम, वरिष्ठ नागरिक योजना और सुकन्या समृद्धि योजना आदि के लिए खाता खुलवा सकते हैं। अब चलिए ये जान लेते हैं कि क्या पहले भी ऐसा हुआ है। साल 2020 में संचार विभाग मंत्रालय ने एक योजना शुरू की फाइव स्टार विलेज नाम से, जिसका उद्देश्य था लोगों को जागरूक करना, साथ ही डाक सेवाओं और उत्पादों को लोगों तक पहुंचाना, खासकर दूर दराज के इलाकों में। आपको बता दें कि इस साल बजट सत्र में any time anywhere post office saving scheme की घोषणा की गई। इसका उद्देश्य है सभी डाकघरों को कोर बैंक के सिस्टम से कवर करना। इसे वित्तीय समावेशन भी कहते हैं। अब घबराइए मत, थोड़ी हैवी हिंदी है, लेकिन हम आपको समझा देते हैं इसका मतलब क्या होता है। लोगों और अलग-अलग बिजनेस तक ज़रूरी और किफ़ायती फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स और सेवाओं को पहुंचाना, जिससे उनकी लेन देन, भुगतान, बजट, क्रेडिट, बीमा आदि जैसी ज़रूरतों को सही तरीके से पूरा किया जा सकते हैं। कहा जा सकता है कि आज भी डाकघरों की अहमियत है। ये लोगों को अहम सरकारी मिलने वाली योजनाओं से जोड़ते हैं। खाता खोलने, डिलीवरी करने, पैसा सेव करने में मददगार साबित होती है। कयास लगाए जा रहे हैं कि इनकी संख्या बढ़ाना कायदे का सौदा हो सकता है और चिट्ठी, पत्र, पार्सल आदि जैसे काम तो पहले से ही है। तो ये थी कुछ ऐसी अहम जानकारियाँ जो आपको जानना ज़रूरी है। आज के लिए मेरे साथ बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ।